Hello students, स्वागत है आपका इस सेशन के अंदर, मैं हेमलता, आज आपके साथ इस सेशन के अंदर जो टोपिक डिसकुश करने जा रही हूँ, वो है लिवर या जिसे हिंदी में कहते हैं यकरत. यकरत या लिवर के क्या functions हैं एक human body के अंदर, आज हम उस पर क्या करेंगे, discussion करेंगे. तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारा जो आज का topic है वो क्या है, लिवर. हिंदी में कहें यकरत, लिवर and its functions in human body. यह आज का हमारा topic है, तो topic स्टार्ट करने से पहले, सबसे पहला question जो, यह है कि जो लिवर है या यकरत है, यह मानव शरीर के अंदर कहां पाया जाता है. I mean to say that, कि इसकी कहा position है, तो लिवर की position देखने से पहले, सबसे पहले हम क्या देखेंगे? यह मानव शरीर जो है, यह बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है, कोशिकाओं मिलकर किसका निर्मान करती है? उतक का निर्मान करती है, उतक मिलकर सबसे पहले बहुत सारी कोशिकाओं मिलती है, कोशिकाओं मिलकर किसका निर्मान करती है, यह हम कहें टिशू का निर्मान करती है, यह टिशू आपस में मिलकर औरगन का निर्मान करते हैं, अंगों का निर्मान करते हैं, और काफी सारे अंग मिलकर किसका निर्मान करते हैं तो हम कहें औरगन सिस्टम का निर्मान करते हैं अंग तंत्र का निर्मान करते हैं यही अंग तंत्र जब आपस में मिलते हैं तो एक human body का निर्मान होता है या हम कहें कि एक मानव शरीर का निर्मान होता है जब काफी सारे और्गन सिस्टम आपस में जब वर्ख करते हैं तो मानव शरीर का निर्मान होते हैं इन्ही अंग तंत्रों में से एक जो तंत्र है या कहें एक सिस्टम है जिसका डाइग्राम आपके सामने दिया है इसका नाम क्या है यह शरीर का पाचन तंत्र है क्या है पाच्चन तंत्र या हम इंग्लिश में कहें इंग्लिश में कहते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम अब बात आती है कि मैडम टॉपिक हमारा लीवर है लेकिन आप हमें डाइग्रम किसका दिखा रहे हो डाइजेस्टिव सिस्टम का तो यह किसलिए दिखाया जा रहा है कि जो लीवर है यह हम कहें इंडाइरेक्ली कहां से रिलेट करता है किसके साथ रिलेट करता है तो हमारे शरीर के पाच्चन तंत्र के साथ related करता है सबसे पहले थोड़ा सा ब्रीफ के अंदर अम डाइजेस्टिल सिस्टम के बारे में देखते हैं डाइजेस्टिल सिस्टम के अंदर क्या-क्या पार्ट्स हैं तो सबसे पहले ये है हमारा माउथ माउथ के बाद यह जो green color की आपको दिखाई दे रही हैं यह क्या है slivery glands या जिनको हिंदी में बोलते हैं लार ग्रंथियां slivery glands यहाँ पर यह जो एक लंबी pipe नुमासन रचना है यह क्या कहलाती है isophagus कहलाती है या हम इसको यह भी कह सकते हैं food pipe या ग्रसिका कहते हैं हिंदी के अंदर ये ग्रसिका आगे जाकर जिस structure के साथ जुड़ती है इसको बोलते हैं stomach या हिंदी में कहेंगे amasya इसी amasya का जो next part है यहाँ पर आप देखो ये एक u shape के अंदर सनरचना जा रही है यह सनरचना क्या है यह हमारे शरीर की क्या है छोटी आंथ कहलाती है या हम कहें English में small intestine कहलाती है small intestine आगे जाकर large intestine से जुड़ेगी और large intestine जो है यह कहां आती है anus के द्वारा या मल द्वार के जाकर खत्म यह था हमारा brief के अंदर digestive system तो देखें सबसे पहले खाना अच्छा एक जो main part है यहाँ पर आप देखोगे एक umbrella like structure है यही क्या है हमारे शरीर का यकरत कहलाता है या liver है ठीक है तो liver जो है यह हम कह दें indirectly या directly कुछ भी कहें यह हमारे पाचन तंत्र से क्या करता है relate करता है अब एक बात आती है कि madam क्या यक्रत हमारे भोजन को पचाने में सहायता करता है तो yes यह सहायता करता है लेकिन indirectly वे के अंदर करता है directly यह कहें कि खाना इसके अंदर नहीं जाता digest होने के लिए क्योंकि खाना mouth से कहा गया यहां food pipe के अंदर food pipe से आया stomach के अंदर stomach से यह जाएगा small intestine में small intestine से large intestine में और जो एपचित भोजन है यह है एनस के द्वारा शरीर से बाहर excreate कर दिया जाता है अब यहां पर दो सनरचना यह आपको अलग दिख रही है एक तो यहां पर liver और second यह एक पत्ती नुमा सनरचना दिख रही है यह क्या है pancreas Hindi में कहते है अगनाशय तो यह दोनों जो सनरचनाए है यह खाने को डाइजेस्ट करने में या पचाने में सहायता करती है बट डाइरेक्टली नहीं यह हम कहें कि भोजन इन दोनों के अंदर नहीं जाता बलकि इनसे निकलने वाले जो एंजाइंस या जूस होते हैं या रस होते हैं वो खाने को डाइजेस्ट करने के अंदर क्या करते हैं मदत करते हैं तो liver भी क्या करता है लिवर के अंदर जो चीजे या जो जूस बनते हैं, निकलते हैं, ये हमारे भोजन को पचाने में सहायता करते हैं, इसलिए कहते हैं कि लिवर जो है, इंडायरेक्टली अपना रोल प्ले करता है, खाने को पचाने के अंदर, खाना कभी भी लिवर के अंदर नहीं जाता है, ठ जलो next page पे हम देखेंगे, अच्छा एक चीज और, यहाँ जो यह U-shape की जो सनरचना है, यह small intestine के तीन पार्ट होते हैं, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, छोटी आँथ, small intestine के तीन पार्ट होते है, सबसे पहला पार्ट होता है, डूडिनम, फिर इसके बाद आता है, जेजुनम, फिर आता है, इलियम, ठीक है, डी, जे, आई, तो यह तीन पार्ट जो हैं, यह किसके हैं, हमारे छोटी आँथ के पार्ट हैं, इन तीनों पार्ट के अंदर हम देखेंगे, कि जो लिवर है न, लिवर, यह कहां पर जुड़ा हुआ है, इस फर्स्ट वाले पार्ट या डूडिनम पार्ट के उपर जुड़ा हुआ हुआ, और लिवर में बनने वाले जितने भी रस हैं या जो भी हैं, ये कहां पर आते हैं, इसी छोटी आंत के फर्स्ट वाले पार्ट के अंदर आते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहला point कि लिवर की position या इस्तिती देखी जाए तो सबसे पहले हम ये कह सकते हैं कि लिवर कहां है तो right side of stomach second एक और position भी हो सकती है कि यह हमारे stomach के right side part में है या हम कह सकते हैं कि यहां पर उपर की तरफ क्या होती है पसलियां होती है ribs होती है ribs cage होता है पसलियों का पिंजरा होता है उसके नीचे भी इसको बोल सकते हैं या हम कहें diaphragm होता है मतलब प्रशन तंत्र के अंदर एक term आती है diaphragm तो यह diaphragm के नीचे भी इसकी position को हम लिख सकते हैं तो यहां लिखेंगे second position पूछे तो rib cage के नीचे third diaphragm के पास तो यह तीन इसकी क्या होगी positions होगी second हम देखें की रंग कैसा है liver का तो पीछे आपने diagram में देखा है गुलाबी रंग की सनरचना गुलाबी रंग की सनरचना है यह होता है तो यह लिख सकते हैं हम heaviest organ in human body बड़ा अंग है हमारे शरीर का second sorry next fourth इसके अंदर क्या है यक्रत जो है यह हम कहें liver मानव शरीर की सबसे बड़ी बही स्त्रावी ग्रंथी है largest exocrine gland in human body ठीक है तो क्या पहला हमने पड़ा यह इसकी position हो गई second गुलाबी रंग की सनरचना है third is इसका वजन क्या है तो यह हमारे शरीर का सबसे heaviest organ है and next is liver जो है मानव शरीर की सबसे बड़ी बही स्त्रावी ग्रंथी है यह हम कहें largest exocrine gland in human body अब यहाँ पे एक शब्द आई है या एक term आया है क्या term है वो term है यहाँ पे gland या ग्रंथी तो यह ग्रंथी शब्द क्या है देखे ग्रंथी जो है यह हम कहें English के अंदर gland जो है gland क्या होती है मानव शरीर में यह हम कहें शरीर की अंदर कुछ ऐसी सनरचनाई पाई जाती है जो क्या करती है कुछ chemicals को release करती है ठीक है तो हम लिख सकते हैं ऐसी structure या ऐसी सनरचनाई जो किसी रासाइनिक पदार्थ को को release करती है क्या कहलाती है ग्रंथी कहलाती है अब chemical जो material है अब यह किस form में हो सकता है तो यह तीन form के अंदर हो सकता है कौन कौन से form में होगा तो first यह रस के रूप में हो सकता है रस मतलब juice के form में juice पीने वाला juice नी दूसरा juice second यह एंजाइम्स के रूप में हो सकता है और third hormones के रूप में तो जो ग्रंथियां होती है वो एक chemical substance को क्या करती है release करती है यह chemical substance जो है तीन form के अंदर हो सकता है यह juice के रूप में हो सकता है enzymes के रूप में हो सकता है और hormones के रूप में भी हो सकता है और जो एक्जोक्राइन होता है बहिस्त्रावी ग्रंथियां होती है वो या तो जूस को रिलेट करती है या जूस को सिक्रीट करती है बहिस्त्रावी ग्रंथियां या तो एंजाइम्स को रिलीज करेंगी या जूस को रिलीज करती हैं और जबकि जो हार्मोन्स होते हैं ये किनके द्वारा स्त्रावित किये जाते हैं तो अंत्य स्त्रावी ग्रंथियां अंत्य स्त्रावी ग्रंथियों के द्वारा या एंडोक्राइन ग्लैंड्स के द्वारा क्या किये जाते हैं रिलीज किये जाते हैं तो यक्रत जो है हमारे शरीर की सबसे बड़ी बही स्त्रावी ग्रंथी है कहने का मतलब उसमें या तो जूस निकलता है या फिर क्या निकलते हैं, enzymes निकलते हैं, यही juice और enzymes हमारे खाने को digest करने में मदद करते हैं, चलो next, ये बात कर ली हमने ग्रंथी की fourth number पे हम क्या देखते हैं liver के बारे में तो liver जो है क्या-क्या functions है इसके, सबसे पहले liver क्या करता है एक juice को secrete करता है, इस juice को क्या कहते हैं, bile juice या बोलते हैं, पित रस sorry, इससे पहले एक point रह गया point ये है कि जो liver है liver शब्द तो हम आम भाशा के अंदर बोलते हैं, liver liver खराब हो गया, यक्रत खराब हो गया लेकिन इसके लिए जो medical term use की जाती है, या हम बोले scientific term है, वो क्या होती है हिपेटिका हिपेटिका या एक और term आती है जिसको बोलते हैं हिपेटो और यक्रत की या हम कहें liver की study को क्या बोला जाता है, हिपेटो लोजी दो शब्द हैं इसके अंदर, आप देखोगे हिपेटो means liver की बात कर रहे हैं, लोजी study करना, तो यक्रत की study करना क्या कहलाता है, हिपेटो लोजी कहलाता है next देखेंगे की liver जो है, एक विशेश परकार की cells का बना होता है, जिनको बोलते हैं हिपेटिक cells किसका बना हुआ है? हिपेटिक cells का बना हुआ होता है अब बात करते हैं, ये liver के बारे में हमने general information देख ली, इसकी position क्या है, इसका weight क्या है, color क्या है, किन cells का बना हुआ होता है तो ये सब देखने के बाद, next इसके functions में देखते हैं, कि bile liver किसका निर्मान करता है, bile juice का ये जिसको बोलते हैं, pitras और ये है pitras, जो है इस diagram में देखोगे आप इस diagram के अंदर ये क्या है, liver liver के नीचे यहाँ एक green color की एक थैली नुमा सनरचना दिखाई दे रही है, sack like structure है ये क्या कहलाती है, gallbladder ये जिसको बोलते है, pitasya ठीक है, तो liver का function जो पहला main function है, वो क्या करता है, pitras का निर्मान करता है, pitras या bile juice बनता कहां है, liver में जब ये access amount के अंदर बन जाता है, तो store कहां होता है, gallbladder में या पिताश्य के अंदर, और इसी gallbladder के द्वारा, यहाँ पर bile duct के द्वारा, यह हम बोले, pit की जो नली है, इसके द्वारा यह कहां release कर दिया जाता है, छोटी आथ के, first part के अंदर, dudenum के अंदर, और यह pitras, या bile juice क्या करता है, जो हमारा खाना आ रहा है, उपर से, उसको digest करने का काम करता है, तो सबसे पहला यदि हम देखे, main function जो है, वो क्या है, pitras का निर्मान करना, तो यहां पर कुछ points लिखेंगे, इसका निर्मान कौन करता है, निर्मान करता है liver, यह store कहां होता है, तो store होता है यहां pitrasya में, या जिसको English में बोलते हैं, goal bladder, और यह work कहां करता है, इसका work place कहां है, तो यह work कहां करता है, छोटी आथ के अंदर, small intestine के अंदर यह क्या करता है, अपने work को क्या करता है, पूरा करता है, तो question आता है कि pitraska निर्मान किसके दौरा किया जाता है, options के अंदर होता है, pitrasya तो बच्चे क्या कर देते हैं, pitrasya के दौरा, यह हम बोलें, गोल ब्लेडर के दौरा, क्योंकि नाम जो है, वो थोड़े से सेम सेम सिमिलर से लगते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, pitraska निर्मान जो है, वो यक्रत के दौरा किया जाता है, और यह यक्रत से निर्मान होने के बाद, अब एक्सस अमांट के अंदर बनता है, स्टोर कहां होता ह है, गोल ब्लेडर में, और अपना काम कहां पर करता है, छोटी आथ के अंदर, ठीक है, तो अब इसके pitraska के काम क्या है, तो सबसे पहला काम है, इसका कारिया देखें, pitraska क्या करता है, तो मैंने आपको इंडिरेक्ली बताया यह कि यह खाने को डाइजिस्ट करता है, क्या म इसकरन, इंग्लिश में बोलता है, emulsification of fat, इसकरन को क्या बोलता है, emulsification, क्या होता है emulsification, तो जैसे ही हम खाना खाते हैं, खाना खाने के दोरान, हमने जो fatty चीजे खाई है, जैसे कोई तला फला या कुछ बटर बटर खाया है, तो वो क्या होती है, एक तरगी fat है, वो fat, ड बड़े होते हैं, इन्ही fat के बड़े-बड़े molecules को क्या करता है, bile juice या पितरस क्या करेगा, छोटे-छोटे टुकरों में बांट देता है, जो fat हमने ली है हमारे खाने के अंदर, इसको क्या करेगा, छोटे-छोटे molecules के अंदर तोड़ देता है, ये छोटे-छोटे molecules क्या कर चोटी आंथ के अंदर जाएंगे, वहाँ पर डाइजेशन के अंदर, या इसको पचाने में क्या हो जाती है, आसानी हो जाती है, बड़े मोलिकूल्स को डाइजेस्ट नहीं किया जा सकता, तो इसका इमलसिफिकेशन किया जाता है, किसके दोरा, बाइल जूस के दोरा, अब बाइल जूस का और काम देखें, तो यह नेचर में, यह हम कहें यह परकर्ती में क्या होता है, शारिय होता है, बेसिक नेचर का होता है, अलकेलाइन, यह भोजन को क्या करता है, शारिय माध्यम परदान करता है, क्यों परदान करता है क्योंकि जो खाना होता है हम चुंकि खाना खाते हैं तो अब्यसी बात है शरीर के अंदर पानी भी है तो पानी के अंदर जो शारिय माध्यम होता है या हम कहीं alkaline जो चीज़े होती है वो जल्दी dissolve हो जाती है इसलिए ये हमारे जो खाना उपर से आ रहा है अमाश्या से आ रहा है उसको क्या करेगा alkaline medium देता है जिससे वो जल्दी पानी के अंदर या दो mix होके digest हो सके अब बाइल जूस के यदि nature की बात करें तो ये इशारिया होता है इसकी pH देखे साथ से लेके आठ के बीच में वैरी करती है ठीक है alkaline है तो कहीं पे आपको साथ पुंट साथ से लेकर आठ पुंट साथ मिल सकता है तो ये है कि साथ से लेके आठ के बीच में ये क्या करती है वैरी करती है को रंग कैसा होता है तो हलका पीला रंग या पीला हरा रंग भी आता है मिक्स सा कैसा होता है अब कुछ लोग कहते हैं कि पित रस के अंदर एंजाइम्स पाये जाते हैं तो ये बात बिल्कुल गलत है पित रस के अंदर कोई एंजाइम्स नहीं पाये जाते हैं पित रस में enzymes नहीं पाए जाते इसके अंदर क्या पाए जाते हैं पित वर्नक या हम कहें bile pigment कौन कौन से होते हैं दो bile pigment पाए जाते हैं जो इसको हलका पीला हरा रंग परदान करते हैं फर्स्ट बिलिरुबीन हिंदी इंग्लिश के अंदर दोनों में इनके नाम यही हैं बिलिरुबीन और बिलिरुबीन जो है यह पीला रंग परदान करता है और यह क्या करता है हरा रंग परदान करता है नेक्स्ट इनके अंदर क्या पाया जाते है कुछ लवन पाये जाते हैं salt तो पित्रस के अंदर enzymes नहीं पाए जाते हैं इसके अंदर वर्नक पाए जाते हैं bilirubin, biliverdin और इसके अंदर क्या पाए जाते हैं लवन पाए जाते हैं हमारे stool को stool में दुरगंद का कारण यही है मल में या stool में जो smell आती है वो इनी के कारण आती है तो यह बात कर ली हमने पित्रस की सबसे पहला main function जो हमने liver का देखा क्या है कि यह हमारे शरीर में जो mainly पित्रस का निर्मान करता है पित्रस एक ऐसा रस है जो लगातार बनता रहता है जब यह excess amount में बनता है तो goal bladder के अंदर आ जाता है goal bladder से यह कहां पर आता है छोटी आंथ के अंदर आता है छोटी आंथ के अंदर यह वहाँ पर अपना work करना start कर देता है खाने को digest करता है उसको शारीय माध्यम परदान करता है छोटी आंथ के जितने भी enzymes है उसको क्या करता है यह active form के अंदर लाता है यह हो गई पित्रस की बात next function हम देखेंगे पांच नंबर पे liver का क्या function है तो liver जो है proteins का निर्मान करता है हमारे शरीर के अंदर कुछ विशेश proteins पाये जाते हैं proteins का निर्मान करता है कौन से विशेश protein है तो नाम सुना होगा Fibrinosin Fibrinosin और Prothombin Hindi इंगलिश दोनों में यही नाम है Fibrinosin और Prothombin यह जो विशेश परकार के protein है इनका क्या काम है तो यह है blood clot करने के लिए शरीर के अंदर blood clotting protein है यह हम कहें रुधिर का थक्का क्या होता है यह आपने देखा होगा कभी हमारे शरीर पर चोट लगती है किसी विवाग में तो चोट लगते ही तुरंत वहाँ से क्या निकलता है blood निकलता है blood का flow होता है लेकिन थोड़ी देर बाद ही उसके उपर क्या होगा एक पपड़ी सी बन जाती है पतली पपड़ी बनती है उसी को हम क्या बोलते है science की language में blood clot होना अगर भगवान हमारे अंदर ये दोनों चीजे ना बनाए या ना डालता तो blood तो निकलता जाता loss होता तो उसके कारण फिर क्या होता last में व्यक्ति का सारा blood बाहर आ जाता लेकिन ये दो ऐसे प्रोटीन है जो शरीर की जो blood cells है उनके बीच की अंदर एक जाल बना देते हैं जिसके कारण उस चोट वाले स्थान पर एक जाल बन जाता है ये एक पतली layer बन जाती है जो हमारे blood को क्या करती है वहीं पर रोक देती है या कहें बाहर निकलने नहीं देती इसी को बोलते हैं blood clotting होना या रुधिर का ठक्का बनना अब बात आती है कि मैडम अगर हमारे शरीर के अंदर या हम कहें हमारे blood के अंदर ये दो protein है तो हमारे शरीर के अंदर भी blood का clot हो जाना चाहिए क्योंकि ये clotting कर रहे हैं और इनका निर्मान कुन कर रहा है ये अकृत कर रहा है तो अगर ये शरीर के blood में ये दो protein पाया जा रहे हैं तो हमारे शरीर के अंदर जितना भी blood flow हो रहा है उसका क्या होना चाहिए था clot हो जाना चाहिए था तो उसके लिए भी बगवान ने क्या किया एक system fit किया है क्या है वो system तो एक anti-clotting protein पाया जाता है शरीर के अंदर जिसका नाम है hyperine इस hyperine नामक protein का ये protein को कौन बनाता है यकरत बनाता है और ये है क्या है anti-clotting protein है मतलब ये हमारे शरीर के अंदर जितना भी blood flow हो रहा है उसको जमने नहीं देता थक्का नहीं बनने देता क्या है ये hyperine नामका एक protein जो है शरीर के अंदर या blood में पाया जाता है और इस hyperine का निर्मान भी किसके द्वारा किया जाता है यक्रत के द्वारा किया जाता है तो ये हमने यक्रत का function देखा है एक proteins का निर्मान next हम देखेंगे कि यक्रत जो है कुछ पदार्थों को संचे करने का काम भी करता है तो कुछ material को ये क्या करता है storage का काम करता है क्या storage करता है तो कुछ vitamins को storage करता है यह है अब vitamins कौन कौन से है vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K और एक है vitamin B12 इन vitamins को क्या करता है यक्रत या liver जो है अपने अंदर store करके रखता है next और क्या store करता है तो यह कुछ मात्रा में copper और iron को भी अपने अंदर store करके रखता है RBC को store करता है RBC का निर्मान कहां होता है तो spleen के अंदर, pleeha के अंदर या फिर bond marrow जो हमारे शरीर की bond marrow है वहां पर होता है लेकिन कुछ RBC को यह क्या करता है liver अपने अंदर भी store करता है कुछ जो RBC है उसका एक निश्चित time period होता है 120 दिन का 120 दिन के बाद यह कुछ मात्रा के अंदर liver में जाती है कुछ में पलीहा में जाती है तो इसलिए यह कुछ मात्रा में क्या करता है liver RBC को store करता है शरीर के, next work देखेंगे शरीर के या temperature को बनाई रखते है next function है यह भी important है 9th number पे जो मैं बताऊंगी तो जब हम खाना खाते हैं खाना खाने के दोरान हम हमारे भोजन के अंदर काफी मात्रा में क्या लेते हैं carbohydrate लेते हैं carbohydrate जो है यह हमारे शरीर में गया यह carbohydrate जैसे ही हमारे digestion के अंदर जाता है तो digest होने के बाद जो सबसे सरल यूनिट बनती है simplest unit होती है वो बनती है किस फॉर्म में glucose की फॉर्म में अब glucose जो है शरीर के अंदर क्या करता है energy देने का काम करता है जितने भी हम हमारे रोज मरा के काम है उसको energy कहां से मिलती है सबसे जादा glucose से मिलती है अब जितना खाना खाया carbohydrate खाया हमने आलू चावल वगएरा यह सब रोटी खाई इनमें क्या होता है carbohydrate होता है carbohydrate digest हुआ यहां पे लिख देते हैं digestion हुआ इसका digestion में सबसे simplest unit क्या बनी तो glucose बनी अब glucose जितना हमें चाहिए था हमारी बोडी को चाहिए था उतना तो उसने use ले लिया अब कुछ glucose ऐसा है जो use में नहीं आया लेकिन वो शरीर के अंदर अभी भी पड़ा है तो यह जो excess amount का जो glucose है अगर शरीर में blood में flow होने लग जाए तो यह हमारे अंदर किसका क्यारेगा blood sugar का level बढ़ा देगा जिससे हम क्या कहते हैं diabetes होने का खत्रा रहता है तो इसके लिए भी भगवान ने क्या system बनाया है जो excess मात्रा का glucose है यह किस form में convert हो जाता है glycogen की form में और glycogen जो है यह क्या होगा यह है liver जो है इसको store कर लेता है ठीक है तो liver का और क्या function है यह भी function इसका important है कि जो शरीर के अंदर अधिक मात्रा का या जो extra glucose पड़ा है उसको liver क्या करेगा glycogen की form में change कर देगा और इस glycogen को अपने अंदर कहां कर लेता है store कर लेता है अब यह glycogen store किया तो काम कब आया तो आप देखते हो जब fast करते हैं हम fasting होती है या फिर कोई भू करताल वगरा होती है तो उसके दोरान क्या होता है खाना तो हम इतना नहीं खाते properly तो शरीर के अंदर energy down होने लगती है और energy की requirement पूरी कहां से होती है glucose से अब यह glucose तो हम पूरा मत्रा में ले नहीं रहे है तो यह जो store हुआ हुआ glycogen है यह किसकी form में जाना start हो जाता है तूटना glucose की form में और यही glucose जो है यह क्या करता है हमें उस time पे energy provide करने का काम करता है तो यह glycogen क्या कब काम आता है emergency के दोरान काम आता है कब यह इसको यहां convert कर देगा और यह हमें energy देना start कर देता है तो इस glycogen को एक और term भी दी जाती है वो term क्या है यहां पे हम लिखेंगे glycogen जो है human body का या मानव शरीर का संचित भोजय पदार्थ है मानव शरीर का कहलो या animal cell का कहलो question आता है कि मानव शरीर में यह जन्तु कोशिका के अंदर यहां पे आप जन्तु कोशिका वर्ड लें तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा animal cell कि जन्तु कोशिका में संचित भोजय पदार्थ कौन सा होता है तो वो किस फॉर्म में होता है glycosin की फॉर्म में होता है और इसी के साथ एक question और देके पूछा जाता है कि पादब कोशिका में plant cell के अंदर storage food material क्या है संचित भोजय पदार्थ क्या है तो उसे हम कहते हैं starch हिंदी में बोलेंगे mand ठीक है तो यदि जन्तु कोशिका में पूछा जाए तो आप नाम लोगे किसका glycosin का और ज़़ plant cell की बात की जाए तो starch का 10th नंबर पे हम work देखेंगे यकरत का 10 नंबर पे कारे देखा जाए तो हमने खाने के अंदर carbohydrate का देख लिया digestion हुआ fat का भी देख लिया emulsification हुआ अब बात आती है protein की जो protein हमने खाने में खाया है यह जब पाचितन होता है इसका पाचिन के बाद सबसे simplest unit बनती है amino acid सबसे simplest unit जो digestion के अंदर आती है वो क्या बनता है amino acids जब amino acids हमने protein बहुत खाली है ठीक है protein के source काफी जादा खाली है तो जब वो digest होगा तो digest होने के बाद क्या बनेंगे amino acids बनेंगे अब excess देखो जितनी शरीर को requirement होती है वो उतना ही ले सकता है तो कहते है न अती तो हर चीज की क्या होती है माडी होती है तो जब excess amount के अंदर amino acids बनते हैं liver क्या करता है इसको ठिकाने लगाने का काम करता है कैसे? तो amino acids को ये किसमे change करेगा? extra amino acids जो है कुछ तो शरीर ने काम में ले लिए लेकिन जो extra है ये यकरत के द्वारा किसमे convert कर दिये गए pyruvic amyl और इसके अंदर ammonia में चुँकि ये ammonia जो है न ये क्या है? toxic nature का होता है toxic nature का है या जहरीले है तो ये मानव शरीर के लिए क्या है? खानी कारक होता है अब इसको बोड़ी के बाहर निकालना है अब यकरत क्या करता है? इस ammonia को किसमे convert करता है? यूरिया में किसके द्वारा एक विशेश चक्र चलता है? जिसको बोलते हैं औरनिथीन चक्र हिंदी इंगलिश दोनों में बोलते हैं औरनिथीन साइकल इस औरनिथीन साइकल से ये किसमे convert होगा? यूरिया में चूंकि यूरिया भी क्या है? toxic nature का है लेकिन अमोनिया से थोड़ा सा कम toxic है इसको हम बोड़ी के अंदर थोड़ी देर के लिए store कर सकते हैं अब यही यूरिया कहां जाता है? ब्लड के अंदर चला जाता है और ये ब्लड फ्लो करता हुआ कहां जाएगा? किड़नी में और किड़नी का काम हमें पते क्या है? फिल्टर करने का तो किड़नी क्या करती है? इस ब्लड के अंदर या ब्लड में जो यूरिया है इसको चान लेती है इस यूरिया को क्या करती है चानती है चानने के बाद यूरिया अलग कर लिया जाता है यूरिया अलग होता है और किसकी फॉर्म में यूरीन की फॉर्म में यह हम बोले मुत्र की फॉर्म में यह शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है क्या कर दिया जाता है शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है पॉइंट क्या था प्रोटीन जो खाने के अंदर खाया पार्चन हुआ किसकी फोर्म में आया अमीनो असिड्स की amino acids, जितने चाहिए थे, शरीर ने ले लिए, extra amino acids, क्या करेगा यकरत, इसको pyrovicamal और ammonia में change करेगा, चुंकि ammonia toxic है, इसको urea में convert करेगा, urea कहां जाएगा, blood के अंदर mix हो, इस blood के अंदर urea है, ये भी toxic है, इसको बाहर निकालना है, तो ये काम कहां आएगा, filter होने के लिए kidney क पास, kidneys को filter करेगी, blood, saaf blood को तो शरीर में भेज़ देगी, और इस urea को urine की form में या मुत्र की form में शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है, तो आज जो है, हमने क्या देखे है, यकरत के कारे देख लिए, ठीक है, यकरत के जितने भी important important कारे थे, वो आज हमने discuss कर लिए है, एक एक बार थोड़ा सा हम इसको क्या कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है, टॉपिक था हमारा आज का लिवर या यकरत, सबसे पहले हमने देखा कि यकरत जो है, इसकी position कहा है, position हमें पता है, right side of stomach कह सकते हैं, rib cage के नीचे या diaphragm के पास इसको कह सकते हैं, रंग इसका गुलाबी रंग होता है, वेट इसका 1.5 से 2 kg, heaviest organ है यह हमारी body के अंदर, लिवर मानव शरीर की सबसे बड़ी बहिस्त्रावी ग्रंथी है, अब ग्रंथी क्या होती है, तो ग्रंथी हम देखेंगे, ऐसी सनरचना या ऐसी structure जो हमारे शरीर के अंदर क्या करती है, कुछ chemical क रिलीज करेगी, किसकी फोर्म में या तो वो रस की फोर्म में होंगे, जूस की फोर्म में या एंजाइम्स या हार्मोन्स, चुंकि जो एग्जो क्राइन ग्लैंड होती है, यह या तो जूस को निकालती है, या एंजाइम्स को निकालती है, हार्मोन्स जो रिलीज करती है, वो कौन से होती है अंत्यस्त्रावी ग्रंथियां ये अलग से ग्रंथियां होती है लिवर जो है इसका scientific या हम कहें medical term जो है ये इसकी क्या है medical term medical term क्या होती है hepatica या hypeto और लिवर की study को hypetology कहते हैं लिवर जो है जिन कोशिकाओं से मिलकर बना होता है उसको hepatic cells कहते हैं एक point याद आगया आगे करवाएंगे लिवर का functions देखें तो सबसे पहले लिवर का जो main function है bile juice का निर्मान करता है ये निर्मान कहां होगा यक्रत में ये store कहां होगा गॉल ब्लेडर में और work कहां करता है चोटी आथ के अंदर वसा का पाइसी करन करता है पित्रस का वसा का पाइसी करन emulsification of क्या होता है fat fat के जो बड़े-बड़े molecules digestion के दोरान अंदर आते हैं उनको छोटे-छोटे molecules के अंदर तोड़ता है breakdown करता है ताकि वो mix हो सके other food material के साथ इसकी nature alkaline होती है यह भोजन को शारियम आध्यम परदान करता है इसकी pH 7-8 के बीच में वेरी करती है हलका पीले रंगा होता है इसमें कोई भी enzymes नहीं पाए जाते पित वरनक पाए जाते है bilirubin, biliverdin, bilirubin पीला रंग देता है, biliverdin हरा रंग देता है लवन पाए जाते हैं यह लवक पाए जाते हैं जिसको बोलते हैं indolsketol यह stool को क्या करते हैं एक smell परदान करते हैं यकरत शरीर में कुछ proteins का निर्मान करता है fibrinogen prothombin यह कौन सी protein है blood clotting करने के लिए जरूरी होती है next एक hyperin नामिक protein का भी निर्मान करता है यह hyperin protein है यह क्या करती है यह anti clotting है जो शरीर के अंदर blood flow हो रहा है उसको clot नहीं होने देती जमने नहीं देती storage का काम करता है liver कुछ vitamins को storage करता है कुछ minerals को copper iron को storage करता है RBC को storage करता है शरीर के temperature को बनाई रखता है carbohydrate का digestion होता है तो glucose बनता है excess glucose को glycosin में change करेगा इस glycosin को अपने अंदर store करेगा emergency के लिए कभी emergency में energy की जरूरत हो तो glycosin glucose में change होगा glucose से हमें energy मिलेगी इसी तरह प्लांट cell के अंदर जो है भोजय पदार जो store होता है वो बंड के रूप में या starch के रूप में होता है next देखते हैं जो खाने में हमने protein खाया है उस protein को जब digestion होता है तो simplest unit बनती है amino acids कुछ शरीर में यूज कर लिए जाते हैं शरीर की मरमत के लिए ग्रोथ के लिए कुछ जो excess में होते हैं या extra होते हैं उनको लिवर के द्वारा pyruvic acid या फिर अमोनिया के अंदर चेंज करते हैं अमोनिया जो है pyruvic acid शरीर के अंदर others काम में चली जाती है अमोनिया टॉक्सिक होता है इसको यूरिया में गुल गया blood में blood जाएगा kidney में kidney इसको filter करेगी यूरिया कहां आ जाएगा यूरिया मुत्र की form में शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है यह हो गए इसके function एक function जो main और रह गया क्या है कि किसी को यदि भोजन में जहर देकर मारा गया है यहां लिक देते हैं भोजन में जहर देकर मारे गए व्यक्ति के सुराक का पता लिवर की जाँच से किया जाता है ठीक है अगर किसी वक्ति को भोजन में या इंडारक्ली या कैसे भी उसने जहर खा लिया है या जहर से उसकी मृत्य हुई है लेकिन रीजन किसी को पता नहीं चला है तो medical जब investigation होती है तो लिवर की जाँच से पता चलता है कि इसको जहर देकर मारा गया है कैसे तो हमारे शरीर में जो लिवर है इसके अंदर विशेश तरह की कोशिकाएं पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं hepatic cells यह hepatic cells किस nature की होती है तो यह क्या करती है शरीर के अंदर जैसे ही जहर जाएगा या भोजन में जहर जाता है तो उस जहर को यह absorb कर लेती है या अपनी तरफ खीज लेती है ताकि यह जहर नीचे जो अगर मालो छोटी आथ बड़ी आथ या बलड में जाए तो वहां से यह शरीर के बड़े अंगों को damage ना कर पाए तो इनकी क्या जो होती है nature ये जहर को absorb कर लेती है तब ही liver की cells की जाच के द्वारा ही पता चलता है कि इस व्यक्ति की इम्रत्यू या इस व्यक्ति को क्या दिया गया है जहर दिया गया है तो आज का जो हमारा topic है यक्रत ये आज इसी session को आज यहीं पर खतम करते हैं thank you धन्यवाद